नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में आप एक भर्ती के नए नोटिफिकेशन के बारे में जानेंगे। ये जो भर्ती का नया नोटिफिकेशन है ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अधीन आने वाले एक कैंप के द्वारा, Army CAMP के द्वारा जारी किया गया है। और इस नोटिफिकेशन का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़, जो कि 19 फरवरी से लेकर 25 फरवरी 2022 का ऑफिशियल एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ है, उसमें यह पब्लिश हो चुका है। आगे जानेंगे आप कौन-कौन से पद निकले हैं और क्या एज लिमिट रहेगी, किस प्रकार से आप Application Form को भर पाएंगे, वह सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से निवेदन है कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करते रहें ताकि आपको भर्तियों से संबंधित हर छोटी बड़ी अपडेट इस चैनल के माध्यम से मिलती रहे। देख लेते हैं, ये जो रिक्रूटमेंट का नोटिस है ये डिफेंस सिविलियन स्टाफ के लिए निकाला गया है। Integrated headquarter of ministry of defence army camp New Delhi के द्वारा यह जारी किया गया है। कुल वैकेंसी सात हैं। MTS Safaiwala की सात वैकेंसीज का नोटिफिकेशन ये जारी किया गया है। सात वैकेंसी में से जनरल के लिए पाँच वैकेंसी हैं, ओबीसी के लिए दो वैकेंसी हैं, एक वैकेंसी एक्स सर्विसमैन के लिए भी आरक्षित रखी गई है। कुल सात वैकेंसीज हैं MTS Safaiwala के लिए। पे लेवल वन की वैकेंसी है। अठारह से पच्चीस वर्ष के जो बीच के जो कैंडिडेट हैं वो जनरल के पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं और जो कैंडिडेट ओबीसी श्रेणी के पद के लिए अगेंस्ट के लिए अप्लाई करना चाहेंगे उन्हें अठारह से अट्ठाईस वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। MTS Safaiwala के लिए जो जरूरी योग्यता है, दसवीं कक्षा किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से आपने पास कर रखी होगी तो आप MTS Safaiwala के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपको अपनी जो सफाई वाला हाउस कीपिंग की जो ड्यूटीज़ हैं उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, तो भी आप अप्लाई कर पाएंगे। और कैंडिडेट विलिंग होना चाहिए MTS Safaiwala के अलावा MTS की जो अन्य ड्यूटीज़ हैं, मल्टीटास्किंग स्टाफ ये है और मल्टीटास्किंग का आपको एक कार्य दिया जा सकता है, उसके विलिंग करने का आप विलिंग होंगे तो आप इस पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये इसकी ज़रूरी योग्यताएं में से है। यदि आपके पास कोई भी ऐसी मैट्रिकुलेशन है, इसके अलावा कोई योग्यता नहीं है, तो भी आप MTS Safaiwala के लिए एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। आगे देखते हैं एज लिमिट की बात। एज लिमिट नॉर्मली जनरल के लिए अठारह से पच्चीस वर्ष है और जिन कैंडिडेट्स का जन्म एक जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर इकतीस दिसंबर दो हज़ार तीन के मध्य में हुआ है वो इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ऊपरी आयु सीमा में जो ओबीसी के कैंडिडेट हैं उन्हें तीन वर्ष की ऊपरी आयु सीमा में यानी कि अठारह से पच्चीस वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। प्लेस ऑफ पोस्टिंग क्या रहेगी? इनिशियली जो जब आप भर्ती हो जाएंगे MTS Safaiwala के पद पर तो आपको दिल्ली में ही पोस्टिंग दी जाएगी। दिल्ली में पोस्टिंग होने के बाद आपको ऑल इंडिया सर्विस लाइबिलिटी रहेगी, यानी आपको पूरे भारतवर्ष में कहीं भी पोस्टिंग दी जा सकती है। इसके बाद आप देख लेते हैं, सबसे पहले आपकी जो एप्लीकेशन आप भेजेंगे उसका डिपार्टमेंट एक स्क्रीनिंग करेगा। स्क्रीनिंग के बाद आपको रिटन एग्जामिनेशन के लिए बुलाया जाएगा। उसके बाद आपका स्किल टेस्ट या और जो भी एप्लीकेबल होगा उसके लिए आपको बुलाया जाएगा। इस भर्ती के लिए आपने जो डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं वो इस एडवर्टाइजमेंट के पॉइंट नंबर पाँच पर दर्शाए गए हैं। सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज़ आपने सभी डॉक्यूमेंट्स की भेजनी है। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की भेजनी है?
दसवीं कक्षा के प्रमाण पत्र की, जो कि इस भर्ती की ज़रूरी योग्यता है। बर्थ सर्टिफिकेट यदि आपके पास कोई है, नहीं तो आपका दसवीं कक्षा का प्रमाण पत्र ही आपका बर्थ सर्टिफिकेट माना जाएगा। कास्ट सर्टिफिकेट ओबीसी की वैकेंसी है तो ओबीसी का सर्टिफिकेट आप ज़रूर लगाएं। जनरल के जो पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, चाहे वो एससी या ओबीसी के लिए, तो फिर जनरल के पद के लिए आपको अपना कास्ट का सर्टिफिकेट लगाने की कोई आवश्यकता नहीं होगी। इसके बाद आपने क्या करना है, दो इन्वेल्प लगाने हैं, 12 बाई 20 सेंटीमीटर के इन्वेल्प लगाने हैं। उन इन्वेल्प के ऊपर कैंडिडेट ने अपना एड्रेस लिखना है और पाँच पाँच रुपए की दोनों लिफाफों के ऊपर टिकट पेस्ट कर देनी है, डाक टिकट ये साथ में लगाने हैं। दो पासपोर्ट आकार की साइज फ़ोटो आपने लगानी है, पासपोर्ट आकार की फ़ोटोग्राफ्स आपने दो लेटेस्ट आपने लगानी है। एक इस भर्ती के एडमिट कार्ड के ऊपर लग जाएगी और एक इसके जो एप्लीकेशन फार्म है उसके ऊपर लग जाएगी। यदि आप पहले से गवर्नमेंट सेवा में हैं और इन पद के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो एनओसी लेकर आप अप्लाई करें। इसके बाद एक्स सर्विसमैन की एक वैकेंसी है, उसके लिए एक्स सर्विसमैन को अपने डिस्चार्ज सर्टिफिकेट की कॉपी आपको लगानी पड़ेगी। इस प्रकार आप इन सभी डॉक्यूमेंट्स को लगाकर आपने जो अपना एप्लीकेशन फार्म है वो भेजना कहाँ है, इस एडवर्टाइजमेंट के पॉइंट नंबर आठ पर बताया गया है। The commandant integrated headquarter ministry of defence army camp Rao Tula Ram Marg New Delhi एक एक जीरो जीरो एक जीरो के पते पर आपने या तो आपने स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड डाक या साधारण डाक के माध्यम से भेज देना है। और जिस लिफाफे के अंदर आपने अपना एप्लीकेशन फार्म इस पते पर भेजना है उस लिफाफे के ऊपर आप application for the post of MTS Safaiwala जरूर लिखें। आपका जो प्लेस रहेगा रिटर्न एग्जामिनेशन का वो पॉइंट नंबर नौ पर बताया गया है कि जो प्लेस रहेगा आपका वो integrated headquarter MOD ministry of defence army camp Rao Tula Ram Marg New Delhi पर ही आपका रिटर्न एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा। रिटर्न एग्जामिनेशन के लिए जो कॉल लेटर्स हैं वो किस प्रकार से आएंगे, शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा और टाइम और वेन्यू आपके जो रिटर्न एग्जामिनेशन के लिए जो आपका कॉल लेटर आएगा उसमें आपको बता दिया जाएगा। जो candidate receive the call letters, जिनके पास कॉल लेटर पहुंचेगा वही केवल अपीयर हो पाएंगे रिटर्न एग्जामिनेशन में, इसके अलावा वो कोई और कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर पाएगा। टेलीफोनिकली कॉल एंटरटेन नहीं की जाएंगी, ऐसा इस एडवर्टाइजमेंट में बताया गया है। इस भर्ती की अब देख लेते हैं अंतिम तारीख कौन सी रहेगी। अंतिम तारीख भी पॉइंट नंबर आठ पर दर्शाई गई है। इक्कीस दिन आपको भर्ती के लिए अप्लाई करने के लिए मिलेंगे और ये भर्ती जो है उन्नीस फरवरी 2022 के एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में पब्लिश हुई है। उन्नीस फरवरी 2022 से लेकर इक्कीस दिन जोड़ लें और तब तक आप अप्लाई कर पाएंगे। ये इस भर्ती की अंतिम तारीख रहेगी। इस प्रकार आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको एप्लीकेशन फार्म की आवश्यकता होगी। एप्लीकेशन फार्म किस प्रकार से भर पाएंगे उससे संबंधित वीडियो आपको इससे नेक्स्ट वीडियो में आपको मालूम पड़ पाएगा कि आपने Application Form को किस प्रकार से भर पाएंगे और वहीं से आपको Application Form का जो एक प्रारूप है, नमूना है, एक सैंपल है, वो आपको मिल जाएगा। उसको भरकर आप इस भर्ती के लिए लाभ उठा सकते हैं। इस भर्ती के लिए पूरे भारतवर्ष के किसी भी स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतनी इन्फॉर्मेशन। मिलते हैं एक नई वीडियो में नई भर्ती की जानकारी के साथ। तब तक आप चैनल पर बने रहें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करते रहें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करते रहें। धन्यवाद।